हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो देखिए आज हम ब्लाउज़ कटिंग करेंगे अस्तर वाला का। तो देखिए हमारे पास जो फैब्रिक्स है वो है मेरा सिल्क वाला। देखिए मेरा जो सिल्क वाला फैब्रिक्स है उसमें मेरा कॉट बॉर्डर भी लगा हुआ है। देखिए तो जब भी आप ब्लाउज़ कटिंग कीजिएगा तो बॉर्डर पहले हटा लीजिएगा, क्योंकि बॉर्डर बाद में लगता है, फिर अटैच होगा। आपका मन, आप स्लीव्स में भी लगा सकते हैं, ब्लाउज़ का बैक साइड में भी बॉर्डर लग सकता है, जहाँ पे आपको लगाना है वहाँ लगा दीजिएगा। देखिए पहले हटा लेंगे इसको, इसको साइड कर लेंगे। अब देखिए मेरा जो फैब्रिक्स है वो सिल्क वाला फैब्रिक्स है, इसमें आप लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते हैं, इसलिए आपको जो है कॉटन वाला कपड़ा में ही करना पड़ेगा। तो अस्तर पहले कटिंग करेंगे, उसके बाद ये वाला फैब्रिक्स जो मेन फैब्रिक्स है उसको कटिंग करेंगे। तो देखिए पहले अस्तर वाला जो फैब्रिक्स है उसको डबल फोल्ड में हम फोल्ड कर लेंगे। अब इसका देखिए मेरा जो ब्लाउज़ का साइज़ है देखिए नौ इंच है और डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे। तो फ्रेंड्स मेरा जो ब्लाउज़ का साइज़ है वो हम थर्टी एट साइज़ का ब्लाउज़ बना रहे हैं। देखिए अब हमारा लंबाई जो है ब्लाउज़ का, लंबाई हम लेंगे चौदह इंच। देखिए चौदह इंच पर दाग दे देंगे। हमारा जो फिटिंग्स आएगा वो तेरह इंच पर आएगा, एक इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे फोल्ड करने के लिए नीचे तरफ। तो फ्रेंड्स मेरा जो ब्लाउज़ है वो हम डबल कटोरी कटिंग करके बताएंगे आप लोगों को। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर वीडियो में कोई भी दिक्कत है तो प्लीज़ हमको कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए। तो चलिए अब कटिंग करते हैं। देखिए कपड़ा हम डबल फोल्ड में फोल्ड किए हैं पहले। अब हमारा जो पूरा शोल्डर है छः इंच है, पूरा शोल्डर शोल्डर हमारा छः इंच हो गया। अब आर्म होल हम लेंगे साढ़े पाँच इंच। देखिए आप अपना हिसाब से ले लीजिएगा कितना आपको लेना है। नॉर्मली आप सबके लिए साढ़े पाँच इंच ही लीजिएगा। अगर ज़्यादा हेवी बनाना है ब्लाउज़ तो आप इसको छः इंच भी ले सकते हैं। देखिए तीन इंच लेंगे हम गला के लिए। अब देखिए गला का जो लंबाई है हमारा साढ़े नौ इंच है। सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
देखिए हमारा जो ब्लाउज़ का फिटिंग्स जितना आएगा उसमें हम पहले एक दाग दे देंगे। अब ये वाला जो है हमारा एक्स्ट्रा पार्ट है। अब देखिए हमारा जो ब्लाउज़ का बीच है वहाँ पे हमारा टक्स का निशान लगेगा। तो तीन इंच पर हम टक्स का निशान लगाएँगे, तीन इंच की दूरी पर। देखिए इतना चौड़ाई होगा हमारा टक्स का। यहाँ पे लगेगा टक्स। ये गोलाई का शेप दे देंगे इसमें यहाँ पे। उसके बाद फिर कटिंग कर लेंगे। देखिए देखिए हमारा जो ब्लाउज का पीछे वाला साइड है वो कटिंग हो गया है। अब ये वाला जो पल्ला, ये वाला जो कपड़ा बचा उसको हम कटिंग करके थोड़ा सा निकाल लेंगे। देखिए ये वाला जो कपड़ा बचा इसमें हम जो गला बैठा सकते हैं या तो फ्रंट फ्रंट साइड का जो है कटोरी जहाँ पे होता है आगे वाला हुक लगता है, उधर हुक हुक जिधर लगेगा उस साइड इसमें कपड़ा को दे के और इस फोल्ड हो जाता है अंदर तरफ, तो ये वाला कपड़ा उसमें काम आएगा। देखिए हमारे पास जो है कपड़ा कम रहता है, अस्सी सेंटीमीटर रहता है, उसी में आपको कटिंग करना होता है ब्लाउज। देखिए ये वाला जो हमारा आर्महोल से कपड़ा बचा है इसमें हम कटोरी निकालेंगे। देखिए लंबाई लेंगे हम साढ़े आठ इंच, चौड़ाई लेंगे तीन इंच, फिर अंदर तरफ लेंगे दो इंच, फिर यहाँ से ऊपर तरफ लेंगे हम दो इंच। अब इसको जो है गोलाई का शेप दे देंगे और यहाँ से लेकर के यहाँ तक अच्छे से गोल करते हुए और ले आना है इस तरीके से। अब जो यहाँ से बीच से यहाँ पे तिरछा करके एक लाइन ड्रॉ कर देना है। ये वाला एक्स्ट्रा जो फैब्रिक्स होता है इसको अगर रख दीजिएगा तो कटोरी जो है अच्छे से बैठेगा नहीं और अच्छे से गोल होगा भी नहीं, तो इसलिए चलिए अब कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा जो कटोरी है वो कटिंग हो गया है। अब चलिए साइड वाला पल्लर निकाल लेते हैं। देखिए फिर जो मेरा बचा हुआ कपड़ा था इसी से हम साइड वाला पल्लर निकालेंगे। देखिए साइड वाला पल्लर के लिए हम जो ब्लाउज़ का लंबाई है लेंगे हम साढ़े दस इंच, गला लेंगे पाँच इंच, देखिए पाँच इंच ले लिए हैं। अब ऊपर तरफ़ से लेंगे हम तीन इंच कंधा। अब आर्म होल देखिए हम ले लेंगे साढ़े पाँच इंच। इस साइड से भी साढ़े पाँच इंच ही लेंगे हम। अब इसमें गोलाई का शेप दे देंगे। देखिए गोलाई का शेप दे दिए हैं। अब इसमें जो इसका सीधा लाइन ड्रॉ किए थे उससे यहाँ से मिला देना है इसको और यहाँ से गोलाई का शेप देते हुए ऐसे ले आना है। देखिए अब लाइन जैसे जैसे ड्रॉ किए थे वैसे कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा जो ब्लाउज़ का साइड वाला पल्लर है वो कटिंग हो गया है। यहाँ पे जो जॉइंट था उसको भी हम हटा लिए हैं। अब कमर का जो तीरा है, हम लोग जो निकालते हैं आगे तरफ़ पल्लर का तीरा, वो ये वाला निकलेगा। देखिए तीरा के लिए हम लेंगे चौड़ाई साढ़े पाँच इंच एक तरफ़, क्योंकि इसी से हम नीचे तरफ़ फोल्ड भी करेंगे, इसलिए हम साढ़े पाँच इंच ले रहे हैं। देखिए इधर लेंगे, एक तरफ़ लेंगे साढ़े चार इंच। यहाँ से यहाँ तक अच्छे से तिरछा करते हुए मिला देना है। अब कटिंग कर लेंगे। देखिए जिस तरीके से हम कर रहे हैं वैसे सेम आप भी कर लीजिएगा। बहुत ही आसान और सरल तरीका बता रहे हैं आप लोगों को। तो फ्रेंड्स अगर मेरे वीडियो से आप लोग कुछ भी सीख पा रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अब फ्रेंड्स देखिए स्लीव्स कटिंग कर लेंगे। कपड़ा को चार फोल्ड में फोल्ड कर लेंगे पहले, उसके बाद देखिए हमारा जो स्लीव्स का चौड़ाई है आठ इंच है, तो आठ इंच हम नहीं लेंगे। देखिए छः इंच लेंगे या तो सात इंच ले सकते हैं, आप अपना हिसाब से पहले नाप लीजिएगा। और इधर से ढाई इंच, इधर से लेंगे हम पाँच इंच। अब इसको गोलाई का शेप देते हुए देखिए कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए मेरा स्लीव्स भी कटिंग हो गया है। अब जो है ब्लाउज का कटोरी का, सॉरी कटोरी का नीचे वाला पल्लर है उसको भी निकाल लेंगे हम इसी से।
तो फ्रेंड्स देखिए हमारा जो ब्लाउज़ का कटिंग है वो हो गया है, कटिंग हो गया है अस्तर वाला का। अब जो हमारा मेन फैब्रिक्स है ये वाला, इसमें इसको अच्छे से बैठा बैठा के बस कटिंग कर देना है। चलिए कटिंग करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा जो ब्लाउज़ है वो कटिंग हो गया है। ये हमारा कटोरी का नीचे वाला पल्लर है, ये मेरा स्लीव्स है, ये तीरा हो गया, ये साइड वाला पल्लर हो गया, ये कटोरी हो गया। इधर हुक का जिधर घर बनेगा उसके लिए भी कपड़ा हम कटिंग कर लिए हैं। ये पीछे वाला साइड हो गया। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरा वीडियो से कुछ भी सीख पा रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।